उत्तर परदेश हर्दोई के बिलग्राम कोतवाली शेतर में ट्रैक्टर ट्रोली और ट्रक की आमने सामने की भिरंत में तीन लोगों की दर्दनाक मौत हो गई जबकि उस पर सवार चार लोग गंभीर रूप से घायल हो गए जीने जीला अस्पताल के लिए रैटफर कर दिया दिया है मोके पर पहुंची पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए जीला मुख्याली भेज दिया है बिल ग्राम कोतवाली के ग्राम गुदवापूर, निवासी सुनिल कुमार, विश्विनाथ पर ताप सिंग, वीमल कुमार, अर्विन कुमार, सुशील, पुशपेंदर, नरेंदर सबी लोग ट्रैक्टर ट्राली पर सवार होकर गेहु पिसाने के लिए अपने गाउं से बिलग्राम आ रहे थे उनका ट्रैक्टर ट्राली कट्रा बिलहोर राश्चे राजमार्ग पर जैसे ही नौ मलिकपूर रोब मोर के पास पहुंची तो तब ही विपरीद दीशा की ओर से आ रहे ट्रक ने अपने ट्रैक्टर ट्रोली में अन्यंत्रित होकर जोरदार ट्रक कर मार दी हाथसे में सुनिल कुमार विशुनात परताप सिंग की घटना स्थल पर ही मोत हो गई जबकि गंभी रूप से घायल विमल कुमार को आनन फानन में जीला चिकिसालिर रेफर कर दिया गया यहाँ पर उसकी भी मोत हो गई इस हाथसे में शेज सभी घायल हो गए हैं जिनको इलाज के लिए जीला अस्पताल भेजा गया है समाचार मिलते ही मोके पर पहुँचे प्रभारी कोत वाली सुरेंदर कुमार ने शवो को कबजे में लेकर आवश्य कारेवाही के बाद पोस्ट माटम के लिए जीला मुख्याली भेज दिया है गटना की जानकारी मिलते ही शेत्रिय भाश्पा विधायक अशीश सिंग आसू व उप जिला अधिकारी राम विला स्यादवी मोके पर पहुँचे और उसके बाद समुदायक स्वास्ते के इंदर पहुँचे यहां उन्होंने गायलों का हालचाल लेकर डॉक्टरों से समुचित इलाज की व्यवस्था के निर्देश दिये गटना के बाद से मिर्दक के परिवार जनों में कोहराम मचा है कटरा बिल्लववर हाई पर सदरपूर के पास में एकसिडेंट हुआ है जिसमें टरक और ट्रैक्टर में टक्कर हुई है और जिसमें चार वेक्तिओं के डेथ हुई है कुछ लोग इसमें गायल हुए हैं, गायलों को चतकाल जुए चिकिट्सा के लिए भेजा गया है और मौके पर ठाना बिलग्राम के और मादोगेंच की फोस मौझूद है, SDM साब मौझूद है वहाँ पर. एंड जोती गार्डन अजे बीटी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल आइकन को फ्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें। घन्ने वादी!